हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the divine tarot में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब हैप्पी होंगे, पॉजिटिव फील कर रहे होंगे, पॉजिटिव सोच रहे होंगे। सो, आज की जो रीडिंग करने जा रही हूँ ये है एक एक करके राशि में पोस्ट करूँगी अप्रैल के महीने की, जिसमें हम देखेंगे कि वो तो कौन सी तीन घटनाएं हैं जो आपके लिए इस महीने अप्रैल के महीने में साल 2024 में होकर ही रहेंगी। ठीक है, इस रीडिंग को आप मून साइन के बेस पर, सन साइन के बेस पर, date of birth, rising sign, जैसे चाहे लग्न राशि के अनुसार, नाम के अनुसार, जैसे चाहे वैसे देख सकते हैं। ठीक है, और उसके अलावा ये रीडिंग ध्यान रखना जनरल होती है, सभी के लिए रिजोनेट करे ऐसा ज़रूरी नहीं होता है। कई बार आप लोगों के लिए एस्ट्रोलॉजी भी, अगर आप लोग एस्ट्रोलॉजी रिलेटेड भी रीडिंग्स देख रहे हैं, राशिफल भी देख रहे हैं, तो उसमें भी सेम ही चीज़ें होती हैं। आप लोगों की जब कुंडली देखी जाती है, जब पर्सनल रीडिंग की जाती है, तब हमें ज़्यादा पता चलता है कि आपकी लाइफ के बारे में और आपके लिए क्या एक्सपेक्टेड है, आउटकम्स क्या है और कौन से दोष हैं या कौन सी महादशा है, उससे आइडिया लग पाता है। ठीक है, बट ओवरऑल इस रीडिंग को आप अपने लिए कंसिडर कर सकते हैं। दूसरा याद रखना, जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं है, थी था पे ध्यान नहीं देना, ध्यान सिर्फ एनर्जीज पे देना, यानी कि लड़की है लड़का है उस पर ध्यान देने की जगह आपका ध्यान इन एनर्जीज पे, रीडिंग पे होना चाहिए। आपको अच्छे से पता है आप पुरुष हैं, स्त्री हैं, या फिर जिनके लिए बोल रही हूँ वो पुरुष है या स्त्री है। ठीक है, ओवरऑल तीन घटनाएं जो घटित होंगी इस अप्रैल के महीने में वो हम चेक करेंगे। ठीक है, इसके लिए हाँ एक और चीज़ मैं बता दूं, अगर रीडिंग पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है, ब्रेसलेट बनवाना हो या पर्सनल रीडिंग करवानी हो, डिटेल स्क्रीन पर है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसके अलावा अन्य कोई जगह पे हम जो है आपको सामने से कमेंट नहीं करते, कमेंट में नंबर नहीं देते और ना ही मैं स्पेशली कोई फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजती हूँ। ठीक है, ध्यान रखना अगर ऐसा कुछ भी हो रहा है तो वो मैं नहीं हूँ। ओके, और उसके अलावा अगर डिटेल चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और सामने स्क्रीन पर होती है। ठीक है, so let's start with the reading. So अब बारी है libra यानी कि तुला राशि की। देखेंगे तुला राशि वालों के लिए अप्रैल के महीने में कौन सी तीन घटनाएं हैं जो होकर ही रहेंगी। Seven of Swords, Tower, Empress. Clarify Seven of Swords, King of Cups, Knight of Cups, Four of Cups. Clarify the Tower, Death, Three of Wands, Nine of Pentacles. Clarify the Empress, Knight of Pentacles, High Priestess, the Emperor. Okay, तुला राशि वालों, आप लोगों की एनर्जी में सबसे पहली घटना है जो एक्सपेक्टेड है कोई चीटिंग एक्सपेक्टेड है आप लोगों की लाइफ में इस महीने। अब या तो आप खुद चीट होने वाले हैं या तो आप किसी को करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर मुझे ऐसे दिखाई दे रहा है कि ये रोमांटिक रिलेशनशिप में होने वाला है, यानी कि ये कोई करियर की एनर्जी में नहीं दिखाई दे रहा है, ये रोमांटिक रिलेशनशिप में या तो आप किसी को चीट करेंगे या आप चीट होने वाले हैं, यानी कि आप या तो मैरिड हैं और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में पड़ जाएंगे, या आप जो है किसी से पस-, पसंद करते हुए किसी और को पसंद करना ले किसी और के साथ जो है रिलेशनशिप बनाएंगे। अगर ये आप नहीं हैं तो डेफिनेटली वो सामने वाले व्यक्ति आपके साथ चीट करेंगे। तो सबसे पहली घटना जो मुझे दिख रही है वो आपकी लव रिलेशनशिप में चीटिंग की एनर्जी बन रही है। अगर आप सिंगल हैं, कोई क्रश है, तो आपको पता चल जाएगा कि और भी कोई लाइन में है, बैकअप ऑप्शन में है। इस महीने चीटिंग के आसार सबसे ज़्यादा आपसे ही मुझे दिख रहे हैं, मुझे सामने वाला व्यक्ति नहीं दिखाई दे रहा करेगा, आपके करने के चांसेस ज़्यादा दिख रहे हैं। बट हो सकता है कुछ लोगों के लिए वाइस एंड वर्सा सिचुएशन बन जाए, आप करने की जगह सामने वाला कर जाए। तो सबसे पहली घटना चीटिंग की दिख रही है, कोई चीट कर सकता है लव रिलेशनशिप में। थोड़ा सा संभल कर, फूक फूक कर कदम रखें। यदि ये आप हैं तो थोड़ा संभल कर, कहीं ऐसा ना हो कि सामने वाला कोई हर्ट हो जाए। ठीक है, इमोशनली खुद को क्लियर करके जो भी करना है वो करें। छुपते छुपाते तो आप दिखाई दे ही रहे हैं। ये करियर में तो नहीं, हंड्रेड परसेंट ये मुझे लव रिलेशनशिप में होता नजर आ रहा है, चीटिंग की एनर्जी। सबसे पहले घटना ये दिखाई दे रही है। बात करें दूसरी घटना की, दूसरी घटना में मुझे दिखाई दे रहा है कि आप में एक मेजर, बहुत बड़ा, आपके करियर में बेसिकली आपके करियर में एक मेजर चेंज देखने को मिलेगा, एक बहुत बड़ा चेंज आपकी लाइफ में हो सकता है। फाइनेंशियली बहुत समय से चीज़ें रुकी हुई हैं या उतनी स्टेबल नहीं हो रही हैं, या जितना आप इम्प्रूवमेंट एक्सपेक्ट कर रहे थे फाइनेंसेस उतने नहीं हो रहे हैं। इस महीने अचानक से फाइनेंसेस ग्रो करना शुरू हो जाएंगे, फाइनेंशियल लेवल पे ग्रोथ आएगी। लेकिन उस ग्रोथ से पहले हो सकता है कि आपका कोई बना बनाया काम बिगड़े, यानी कि आप समझ सकते हो, जैसे एग्जाम्पल मैं आपको दूंगी कि आप कोई जॉब कर रहे हैं, उस जॉब में बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, किसी प्रेजेंटेशन पे काम कर रहे हैं, तो उसमें हो सकता है कि आपको असफलता आ जाए, अचानक से वो काम बने ही नहीं, या वो जॉब आपके हाथ से छूट जाए। आपको निराशा महसूस होगी, अरे यार ये क्या हो गया, मेरी तो जॉब चली गई, दी ने बोला था पैसे आएंगे, ये तो पैसे चले गए। बट अचानक से उससे और बेहतर ऑफर मिल जाएगा, उससे बेटर हो जाएगा। यानी कि कोई ऐसी दुर्घटना आपके करियर में घटेगी जिसका बाद में आपको बहुत लाभ होने वाला है, बेनिफिट होगा। अचानक से आपकी स्थिति और बेहतर होगी और फ्यूचर के प्लान्स एकदम क्लियर होंगे। फ्यूचर का आपको समझ में आ जाएगा कि अब मुझे क्या करना है और, और बेहतरीन पोजीशन पे कैसे पहुंचना है। एक मेजर ड्रास्टिक परिवर्तन आपके लाइफ में, करियर में स्पेशली इस महीने देखने को मिलेगा, जहां पर फाइनेंशियल लेवल पे आप ग्रो करते हुए, हंसते हुए, हैप्पीएस्ट जोन में आप में बहुत मेजर परिवर्तन देखने को मिल रहा है।
कुछ लोगों के लिए मुझे क्लियरली दिखाई दे रहा है कि आप जो है किसी पुराने एनर्जी से बाहर निकल के नई एनर्जी में पैर रखेंगे। ये क्लियरली मुझे कोई नया जॉब आता दिखाई दे रहा है या किसी नए रिलेशनशिप में आप जाते दिखाई दे रहे हैं। क्लियरली दिख रहा है कि पुराना समय बहुत ही भयंकर बीता है जिसमें आप बहुत ज़्यादा हर्ट हुए, डिस्टर्ब हुए, फाइनली वहाँ एंडिंग हो रही है और अब आप अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत कर रहे हैं, जिस मेजर ड्रास्टिक चेंज को मैं देख पा रही हूँ। सबसे पहले घटना, आपकी लाइफ में आप किसी को चीट करेंगे या कोई आपको चीट करेगा लव रिलेशनशिप में इमोशनली। दूसरी घटना, दूसरी घटना कहती है ड्रास्टिक चेंज आने वाला है आपकी लाइफ में, अचानक से ग्रोथ होगी फाइनेंशियल या आपके करियर लेवल पे। आपकी लाइफ में पुराना कुछ छूटेगा लेकिन कुछ नई ऊर्जा जो बेहतरीन होगी वो आपको मिलेगी। तीसरी ऊर्जा पर आते हैं, तीसरी घटना पे आते हैं। इस महीने आपकी सुंदरता में काफी ज्यादा निखार बढ़ता दिखाई देगा, अट्रैक्शन बढ़ेगा, सुंदरता बढ़ेगी। अचानक से आप जो है बहुत ज़्यादा ग्लोइंग, बहुत ज़्यादा सुंदर, बहुत अट्रैक्टिव नजर आएंगे। अचानक से कोई जिम ज्वाइन कर लेंगे, अचानक से सलून चले जाएंगे, अचानक से अपने आप में बहुत निखार महसूस करेंगे। जो लोगों के लिए बेबी कंसीव होने के लिए प्रॉब्लम आ रही थी, फाइनली आप कंसीव करेंगे इस महीने। गुड न्यूज़ मिल सकती है। मंथ के एंड में अचानक से आपको बेबी का गुड न्यूज़ मिल सकता है। सिंगल हैं अगर, अच्छा रिश्ता नहीं आ रहा, चांसेस है इस महीने की एंड में अचानक से कोई बहुत अच्छा रिश्ता मिल जाए, कोई अचानक से आपके लिए बेहतरीन प्रपोजल आकर खड़ा हो जाए। क्लियरली मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके लिए एक बहुत बेहतरीन अवसर तैयार होगा महीने के एंड में। कॉम्पिटिटिव स्टेट दिखाई दे रहा है, ऐसा लग रहा है कि लोग जैसे कि आपके लिए बहुत क्रेव करेंगे, हर कोई आपसे दोस्ती करना चाहेगा, हर कोई आपकी ऊर्जा में आना चाहेगा, हर कोई आपके नज़दीक क्लोजनेस बढ़ाना चाहेगा। अट्रैक्शन लेवल बढ़ेगा, आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा एक हैंडसम कह लो, ब्यूटीफुल कह लो, वो ऊर्जा में जा रहे हैं आप। फिटनेस चेंज होगी, पर्सनालिटी चेंज होगी, सुंदरता बढ़ेगी। आप में से कुछ लोग जो स्पेशली सलून वगैरह या मेकअप में, मेकअप रिलेटेड कोई कार्य कर रहे हैं, उसमें बहुत सफलता मिलेगी अचानक से। या सलून अचानक से खोल लेंगे, कोई सलून खोल देंगे अपना खुद का, या कोई क्रिएटिव जैसे नेल वगैरह ऐसी चीज़ों में एकदम से आप चाहेंगे जिसमें सफलता मिलेगी। सो रिवाइज कर लेते हैं। पहली घटना चीटिंग एनर्जी है, आप करेंगे ऐसे चांसेस ज़्यादा है, लेकिन कोई और आपके साथ कर सकता है लव रिलेशनशिप में। सेकंड घटना रिप्रेजेंट करती है कि आपके जीवन में एक ड्रास्टिक चेंज आएगा, अचानक से बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिलेगी, कुछ छूटेगा, कोई घटना घटित होगी, लेकिन उससे लाभ बहुत ज़्यादा होने वाला है।
कुछ छूटेगा पीछे का और एक नई शुरुआत होगी। तीसरी घटना, आपका अट्रैक्शन बढ़ेगा, आप में बहुत ज़्यादा आकर्षण देखने को मिलेगा, आपकी ऊर्जाएं बहुत अच्छी होंगी, आप में कहीं ना कहीं आपकी पर्सनालिटी में चेंज आएगा, आपकी सुंदरता में चेंज आएगा, उठने बैठने में, बोलने में चेंज आएगा, आपकी शादी की कहीं बात पक्की हो सकती है या आपको बेबी जो है कंसीव हो सकता है, गुड न्यूज़ मिल सकती है। तो अब देख लेते हैं एडवाइस क्या है आप लोगों के लिए। तुला राशि वालों के लिए अप्रैल के महीने के लिए एडवाइस क्या है। Six of cups, temperance, five of swords. So यहाँ पर यूनिवर्स आपको कह रहा है कि जो भी लोग आपको लगे कि सिर्फ आपका समय खराब कर रहे हैं या आपका टाइम वेस्ट कर रहे हैं, उन लोगों को अपना समय देना बंद कर दें। इस महीने यूनिवर्स आपको कह रहा है उन सभी लोगों को अपनी ज़िंदगी से बाहर निकालें जो लोग सिर्फ और सिर्फ आपके सर का दर्द बनते हैं, जो आपको तकलीफ़ देते हैं, जो आपको पेन देते हैं, जो आपकी ऊर्जाएं आपसे छीन लेते हैं, हमेशा आपसे जेलस रहते हैं या आपको जो है हमेशा कंट्रोल करते हैं और आपको समझने से इनकार करते हैं। यहाँ पर यूनिवर्स आपको कह रहा है कि आपको एक लड़ाई तो लड़नी पड़ेगी, आप सबको साथ लेकर अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ सकते। कोई ना कोई तो पीछे छूटेगा, लेकिन वो आपके बेहतर के लिए छूटेगा। इसलिए ऐसा कोई डिसीजन जिसमें किसी को सबोटाज करना पड़ जाए या कुछ टॉक्सिक लोगों को निकालना पड़ जाए, इस चीज़ से ऐतराज़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपको याद होगा कि महाभारत में अर्जुन ने जो लड़ाई लड़ी थी, जिसके बारे में उन्होंने कृष्णा से भी जिक्र किया कि यार सामने कैसे लड़ूं उन लोगों से, वो तो मेरे चाचा मामा या वो मेरे भी तो रिश्तेदार हैं, कैसे उन्हें मार दूं। तो कृष्णा ने उन्हें क्या एडवाइस दी कि ध्यान रहे, वो सिर्फ सोल्स हैं, बॉडी जो है वो नश्वर है, कभी भी मतलब बोलते हैं ना वो, सॉरी, बॉडी जो है वो कभी भी एंड हो जाएगी। बॉडी का क्या है, सोल वैसी रहेगी, सोल हमेशा ज़िंदा रहेगी, सोल को नहीं मार सकता तो किसी की आत्मा को नहीं मार सकता। और ये तेरा कर्म है जो तुझे करना ही है, फेस करना ही होगा। तो ये क्या है, ये रिप्रेजेंट करता है हमारी रियल लाइफ लड़ाई को। हमारी रियल लाइफ में जो लड़ाई हो रही है उसे रिप्रेजेंट करता है कि हम कैसे अपनी लाइफ में अपने लोगों से ही हर्ट हो रहे हैं, अपने लोगों को ही वजह से जो है लोगों पे भरोसा करके तकलीफ़ महसूस कर रहे हैं। तो इट्स अ हाई टाइम जहाँ पर जो लोग आपकी एनर्जी को बहुत ड्रेन कर रहे हैं, तकलीफ़ दे रहे हैं, पेन दे रहे हैं, उन्हें आप चलता करें और अपनी ज़िंदगी में उन ऊर्जा पे, उस लोगों पे, उन लोगों पे ध्यान दें जो आपकी शक्ति को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, जो आपको स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, ना कि आपको वीक करें, ठीक है। सो ये थी आप लोगों की रीडिंग। अगर आप लोगों को रीडिंग पसंद आई, आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, ढेर सारा प्यार दे। उसके अलावा अन्य कोई जानकारी चाहती है डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आपके सामने स्क्रीन पे मिल जाएगी, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, मैं चलती हूँ, अपना ध्यान रखें, मुस्कुराते रहें। बाय, टेक केयर, ओम साई राम।